असलाम अलेकुम, आज मैं अपने किचन में आपको वेकम करती हूँ, आज हम फ्राइस बर्गर बनाने की रेसिपी तायार करेंगे, जिसके लिए मिने एक आलू ले लिया, उसे इस तरीके से आलू की चिप्स की तरह काट लिए, अब हम इसमें जो चीजें शामिल करते जाएं करेंगे, असमें जरूत अल्दी इसमें शामिल करेंगे, पीसा हुआ हरा दनिया ये इसमें शामिल करेंगे, और इसे इस तरीके से मिलाएंगे, इस तरीके से मसाला इसमें मिला लिए अची तरीके से, अब हम इसे तलना शुरू करेंगे, तेल अच्छी तरीके से गरम होग सब्सक्राइब अब हम रापतिर नग्यों करें ऐसे दूध सरफे चाहरो यहां अब इसे निकार रही Б Kelly's ग्रीसika in इसके अउपर बढ़ रखेंगे इस तरीकसे अलकी धर्म्यानी आज पर चुले पर रखना है। इस अच्छे से फ्राइ करके ब्रॉन हो जाएगे फिर हम इससे अलग कर देंगे। रोण होगे अब दूसरे भी इसी तरीके से ब्रॉन करने हैं। अब हम इस पर माइनस लगाएंगे इस तरीके से ब्रेड पर इस तरीके से अच्छी तरीके से माइनस इस पर लगाना है अब हम इस पर केचप इस तरीके से लगाएंगे जिस तरीके से माइनस लगाए था इसी तरीके से केचप लगाना है अब हम फ्रैज इसके उपर रखते जाएंगे इस तरीके से गरम गरम फ्याय से ये इस तरीके से बर्गर पर रखेंगे हमने चिप्स में मसाला सब शामिल कर दिया था और अगर आप चाहे तो उपर से अलग से भी मसाला शामिल कर सकते हैं आप तरीके से डालते जाएंगे अब बन का उपर वल ऐसा इस तरीके से रख देंगे राइस बर्गर तयार हो गया है अब हम इसे आपको काट कर दिखाते हैं इस तरीके से चुरी से काटना है इस तरह के से हमने काट लिया देखें कितने मज़ेदार बर्गर तयार हो गया है आप पि अपने अपने गढ़ में यह रिसीपी जरूर बनाना हमारे वीडियो को लाइक करना शेयर करना और आरे च्छेलियर को सबस्क्राइब करना अगर आप आप मारे वीडियो को सब्सक्रा रखने लाफीस